Question is, virus of conflict is affecting the functioning of SCO. In the light of above statement, point out the role of India in mitigating problems. इस स्टेटमेंट के कॉन्फ्लिक्ट में इंडिया का क्या रोल है इन मिटिगेटिंग problems? तो यही वाली जो चीज़ है जो हमें अपने आंसर के अंदर एड्रेस करनी है, इंडिया का रोल इन एड्रेसिंग इश्यूज जो अफेक्ट कर रहे हैं SCO की फंक्शनिंग को। तो हमारा जो आंसर होगा इसमें मेजरली पार्ट हम इसी को डेडिकेट करेंगे, लगभग 70 टू 80 वर्ड्स। देन हम बच गए कुछ 70 80 टू 90 वर्ड्स लाइक, देन बाकी जो 60 वर्ड्स के अराउंड हमारे बच जाते हैं उसमें जो है 60 70, उसमें हम इंट्रोडक्शन भी लिखेंगे, आ, कुछ इस स्टेटमेंट को रीइटरेट करेंगे एंड देन कंक्लूजन भी हम उसी में लिखते हैं। बट हमारा जो मेजर फोकस किस चीज़ पे होगा कि इंडिया का किस तरह से जो है क्या रोल इंडिया निभा सकता है। जिस तरह से जब हम लिखेंगे तो ब्रॉडली हमारे माइंड में एक आना चाहिए कि कैसे, एक तो हम लिखेंगे कि डिप्लोमेसी का, जाहिर सी बात है प्रमोट करना चाहिए क्या, डायलॉग एंड डिप्लोमेसी। इंडिया इस चीज़ के लिए जो है प्रेस कर सकती है कि प्रमोट करो डायलॉग एंड डिप्लोमेसी को, एंड इसमें जो है जिस तरह लिवरेज किए जा सकते हैं सॉफ्ट पावर को, या दूसरा आप ट्रैक सेकंड डिप्लोमेसी का जिस तरह से हम रेफरेंस दे सकते हैं। Then conflict resolution initiatives, India अपनी एक्सपर्टाइज और एक्सपीरियंस ऑफर कर सकता है in conflict resolution and mediation to facilitate peaceful solutions to ongoing regional disputes within the SCO's framework. ठीक है, एक तो हमने डायलॉग एंड डिप्लोमेसी की बात की, दूसरा एड्रेसिंग सिक्योरिटी, सिक्योरिटी कंसर्न्स जैसे काउंटर टेररिज्म कोऑपरेशन या cyber security collaboration, then economic and regional cooperation, connectivity projects. Make sure कि आप कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट्स में ऐसा नहीं कि उनके हम बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को सपोर्ट करना शुरू कर दें चाइना के, या फिर जो दूसरे रीजनल जिस तरह से सी पैक है ऐसा आप नहीं मेंशन करेंगे। जो हमारे इंटरेस्ट के हैं हम उनको मेंशन करेंगे। ठीक है, जो हमारी सिक्योरिटी के लिए चैलेंज है हम उनका यहाँ पे मेंशन नहीं करेंगे। जहाँ पे हम क्रॉस बॉर्डर हाईवेज का मेंशन कर सकते हैं, या जिस तरह से हमारी नॉर्थ साउथ ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर है या तापी वगैरह है जो, इनका हम मेंशन कर सकते हैं। Energy security, central Asian countries की जहाँ पे हम जो है उसके कंटेक्स्ट में बात करेंगे। तो मतलब ब्रॉडली जो हमारे दिमाग में है कि हम इस तरह से इंडिया जो है रोल प्ले कर सकती है एस SCO जो इशू फेस कर रहा है इंटरनली उनको एड्रेस करने के लिए, इस तरह से जो है इंडिया मूव फॉरवर्ड कर सकता है या इस तरह से कंट्रीब्यूट कर सकता है। फर्दर जब इतना हम लिखेंगे तो जाहिर सी बात है कुछ चैलेंजेस भी होंगी, चैलेंजेस जो हैं या कुछ ऐसी कंसिडरेशन हैं जिनको जो है आगे बढ़ते हुए जो है इंडिया कंसिडरेशन में ले सकता है। इंटरनल डिस्प्यूट्स हैं जिस तरह से, या फिर एक्सटर्नल इन्फ्लुएंसेस हैं, ठीक है, या फिर बैलेंसिंग प्रायोरिटीज़ हैं बिटवीन दूसरी जो हमारी हैं वेस्ट है या चाइना है, ठीक है ना, उस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए आप आगे मूव करेंगे। तो ये हमारा एक ब्रॉडर आउटलाइन होनी चाहिए हमारे दिमाग में, अगर कुछ भी ना आए हमें तो ये हमें लिखना ही लिखना है। एंड नाउ अब हम आते हैं इसके लिए जो है हम ड्राफ्ट करते हैं क्वेश्चन आंसर। इंट्रोडक्शन से शुरू करेंगे हम, मे बी 250 वर्ड्स का आ जाए तो हम प्रिपेयर उसी के लिए करेंगे। तो SCO, पहले SCO के बारे में हम बताते हैं। SCO was established in 2001, has expanded to include countries with populations equal to roughly half of global total. फिर फर्दर जो है, however internal conflicts frequently stand in the way of military cooperation, mutual trust and shared development that it seeks to achieve. ये इस तरह से हम इंट्रोडक्शन अपनी देंगे कि SCO का ओरिजिन कब का है एंड वर्ल्ड की लगभग जो है हाफ ऑफ पॉपुलेशन जो है इसके अंडर आती है। इसके जो एम थे मिलिट्री कोऑपरेशन को प्रमोट करना या म्यूचुअल ट्रस्ट को बिल्ड करना, एनहांस करना या शेयर डेवलपमेंट पे फोकस करना, उन गोल्स को अचीव करने में दिक्कत आ रही है ड्यू टू इंटरनल कन्फ्लिक्ट्स। ये हमारी इंट्रोडक्शन रहेगी इतनी ही। एंड ये अगर 250 वर्ड्स का होगा तो आई विल प्रेफर के जहाँ पे हम जो है मेंबर्स ऑफ SCOs लिख दूं, मेंबर्स ऑफ SCOs, या अगर मुझे मैप ड्रा करना आता है तो यहाँ पे मैं मैप भी ड्रा कर सकता हूँ। And map could be like this, हम ऐसे नीचे लाएंगे एंड यहाँ पे इंडिया को ड्रा करके जाएंगे ऐसे, एंड देन ऐसे करके ऐसे करके एंड ऐसे करके मेंशन कर देंगे, ठीक है। जिस तरह से यहाँ पे आप रशियन फेडरेशन का मेंशन करेंगे, then Republic of Kazakhstan, then Kyrgyzstan, then Uzbekistan, then Tajikistan, then नीचे अपना प्यारा India, then Pakistan, then China itself. तो इन मेंबर कंट्रीज का हम यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं, बट जब ये 10 मार्कर होगा तो तब हम मेंशन नहीं करेंगे। तो इसमें जो स्टेटमेंट ही दे रखी है वायरस ऑफ कन्फ्लिक्ट की, पहले हम उसी को रिएटरेट करेंगे। वायरस ऑफ कन्फ्लिक्ट क्या है, मतलब इस चीज को हाईलाइट करेंगे हम, is affecting the functioning of SCO, and इसको अंडरलाइन कर देंगे हम। तो जैसे क्या है वायरस ऑफ कन्फ्लिक्ट, एक तो है बायलेटरल टेंशंस, बायलेटरल टेंशंस जो इसके मेंबर्स हैं उन्हीं के बीच में हैं, जैसा कि जहाँ पे हम tensions between India and Pakistan due to historical animosity and disputes over Kashmir. Then दूसरा आप देखेंगे बॉर्डर डिस्प्यूट्स, इंडिया पाकिस्तान के भी ऑलरेडी तो हैं, बट दूसरी एग्जांपल हम यहाँ पे साइट करते हैं इंडिया के साथ चाइना की, ठीक है ना, इंडिया चाइना की स्पेशली ये फर्दर इंटेंसिफाई हुए हैं, इंक्रीज हुए हैं आफ्टर 2017 का डोकलाम स्टैंड ऑफ के बाद। एक तो बाइलेटरल टेंशन हैं, देन दूसरा कॉन्फ्लिक्ट इन रिसोर्स शेयरिंग। जिस तरह से चाइना का जो है डिस्प्यूट्स है over large areas of land with several Central Asian countries like Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan के साथ, या फिर दूसरा आप देखेंगे वाटर शेयरिंग डिस्प्यूट्स हैं, जिस तरह से water sharing disputes, water sharing and border disputes जो है फर्दर हमें सेंट्रल एशियन कंट्रीज के अंदर भी देखने को मिलते हैं, जिस तरह से Uzbekistan and Tajikistan. Then terrorism, there is lack of agreement among Central Asian countries on how to handle threats to regional security from Afghanistan's extremism, rising extremism. Great power rivalry, बहुत से एक्सपर्ट्स को ऐसा लगता है कि ये जो है SCO के अंदर इनहेरेंट कन्फ्लिक्ट है बिटवीन चाइना एंड रशिया के, जहाँ पे जो SCO है इसको देखा जा रहा है by some as a platform for a great power rivalry between China and Russia. This can make it difficult for the SCO to reach consensus on important issues. ये चीज़ हमने मेंशन की। जब 250 वर्ड्स होंगे तो हम इसको इस तरह से मेंशन करेंगे, जब 150 वर्ड्स ही हैं हमारे पास तो इसको हम जो है बहुत कम करके जो है मेंशन करेंगे इस चीज़ को। एंड जहाँ पे जो है एक्चुअल में हमारा जो आंसर हमें लिखना है वो हम लिख रहे हैं role of India in mitigating the problems. इसमें क्या आप लिखेंगे, पहला promoting dialogue and cooperation. India leverage कर सकता है its diplomatic capabilities to encourage dialogue and cooperation among SCO members, especially on security and terror, counter terrorism issues. Example के तौर पे जैसे कि heart of Asia conference, Asia conference जहां पे India और पाकिस्तान जॉइंटली पार्टिसिपेट किए थे, can be a model for constructive dialogue within the SCO framework. Then connectivity initiatives, India has also been actively involved in Ashgabat agreement, जिसका पर्पस क्या है, एस्टेब्लिश करना एक international transport and transit corridor जो कनेक्ट करेगा सेंट्रल एशिया को साउथ एशिया और मिडल ईस्ट के साथ। India एक्टिवली इस एग्रीमेंट में पार्टिसिपेट कर रहा है। Then anti terrorism initiatives, India जो है पार्टिसिपेट करता है जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइजेज में with other SCO member states. ये वाली जो एक्सरसाइजेस होती है ये बिल्ड करती है trust and cooperation among SCO militaries and improve करती है उनकी capability to respond to regional security threats. Example के तौर पे peaceful peaceful mission series of exercises. Then multilateralism, India की कमिटमेंट टू मल्टीलेटरलिज्म और its long history of peaceful coexistence with its neighbors make it well positioned to promote dialogue and cooperation among SCO member states. Example के तौर पे आप जो है Prime Minister Narendra Modi expressed India's commitment to rule-based international order at the 2019 Bishkek summit.
Then promote cultural exchange. Cultural exchanges और people to people interactions can help to foster mutual understanding and reduce tensions. Example के तौर पे India hosted SCO food festival in 2019 in New Delhi. Then challenges and considerations का आप मेंशन कर सकते हैं, जिस तरह से इंटरनल डिस्प्यूट्स के जैसे कि इंडिया पाकिस्तान के बीच में है या इंडिया चाइना के बीच में है, तो इनको जो है यहाँ पे टैक्ट और डिप्लोमेसी से जो है रिजॉल्व किया जा सकता है। एक्सटर्नल इन्फ्लुएंसेस की बात करें, जो नॉन SCO मेंबर्स हैं जिस तरह से यूएस है या इसके अलाइज के, तो कंटिन्यूसली जो है यूएस और इसके अलाइज और चाइना के बीच में जो टसल देखने को मिल रहा है, तो ये एक चैलेंज है। दूसरा बैलेंसिंग प्रायोरिटीज़ के, इंडिया जो है जब SCO के इनिशिएटिव्स में जो है साथ देगा, बट इसको अपनी जो फॉरेन पॉलिसीज़ है और स्ट्रेटजिक इंटरेस्ट हैं उसको कंसिडरेशन में लेना भी ज़रूरी होगा। तो कंक्लूड हम कैसे कर सकते हैं? India's active and constructive engagement within the SCO can play a vital role in mitigating conflicts, promoting regional stability and contributing to organization's overall success. By leveraging its its strengthens diplomacy, security and economic cooperation, India can act as a bridge between different members and foster a more peaceful and prosperous future for the SCO region. इस तरह से करके हम इसको कंक्लूड करेंगे।